हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीता और cook with Gita में आपका स्वागत है। सर्दियों के मौसम में बाज़ार में खूब ही हरे भरे आंवले मिल रहे हैं और आंवले होते हैं विटामिन सी से भरपूर, तो इसको हमें सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए। इससे हमें इम्यूनिटी बढ़ती है, सर्दी खांसी वगैरह नहीं होता है मिजली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आंवले की कैंडी बनाना। बच्चे इस तरीके से तो आंवले खाते नहीं हैं, अगर हम उन्हें इस तरह से कैंडी बना के देंगे तो ज़रूर खाएंगे। तो एक जार लिया है मैंने, उसमें हम ढक्कन बंद कर देते हैं और उसको डीप फ्रीज कर देते हैं। बारह से चौबीस घंटे के लिए डीप फ्रीज कर देते हैं। तो देखिए मैंने निकाल लिए हैं, इसका साउंड सुनिए कितने कट कट की आवाज़ कर रहे हैं, ये बिल्कुल बर्फ़ जैसे जम गए हैं सारे आंवले।
हार्ड हो गई हैं।
देख लीजिए इसको इस तरीके से कितने हार्ड हो गए हैं। अब हमने इनको निकाल लिया है, कम से कम आठ से दस घंटे हो गए हैं, फ्रिज से बाहर निकाल दिया हमने इनको। अब ये नॉर्मल पोजीशन में अपने आ गए हैं। अब हमें इनको क्या करना है, इनकी कलियों को हाथ से इस तरीके से निकाल लेना है। ये ईजली निकल आती हैं, आराम से इस तरीके से निकाल लीजिए आप, ये निकल आएंगे। अगर आपको इससे दिक्कत हो रही हो तो आप चाकू की सहायता से भी इनको निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने सारे आंवले की कलियों को निकाल लिया है एक एक करके, बड़े आराम से निकल जाती हैं ये। देखिए निकल गई हैं सारे आंवले की कलियां। अब हम इन कलियों को क्या करना है, जो हमने ये आंवले की कलियां ली हैं इस तरीके से बिल्कुल निकल गई हैं ये एक साथ। दिखा देती हूँ मैं आपको कितनी सारी निकली हैं। अब हम इनको एक जार में बंद कर देंगे फिर से, और इसमें क्या करना है, हमें जितने आंवले हैं कम से कम उतने ही बराबर दो कप के करीब मैं इसमें चीनी डालूंगी। तो मैंने एक कप चीनी भर के ये डाल दी है, दूसरा कप भर के मैं और डाल देती हूँ चीनी को। और चीनी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, मिला देंगे इसको आंवले के साथ में अच्छे से इवनली चारों तरफ से मिल जाए तो ऐसे ही हम इसको मिला देंगे। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो देखिए फ्रेंड इस तरह से हमको इस चीनी को मिला देना है। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, इसको तो बच्चे भी बना लेंगे, इसमें कोई तामझाम नहीं है। और इसको मिलाने के बाद चीनी को हम इसको ढक्कन लगा के बारह घंटे के लिए छोड़ देंगे। ऐसे ही किसी गर्म जगह पे आटे के डिब्बे में रख दो, या फिर आपके यहाँ धूप अच्छी आए तो धूप में भी रख सकते हैं दिन में। इसको हम ऐसे छोड़ देंगे। चलिए एक दिन बाद मिलते हैं हम, फिर हम दिखाते हैं इसकी कितनी चाशनी बनी है। तो एक दिन हो गया है, अब मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ।
तो देखिए, ये हमारी चीनी घुल गई है, इसमें इसकी चाशनी बनने लगी है इस तरीके से। हमें कोई भी काम गैस चला के नहीं करना है, सब ऐसे ही छोड़ दिया हमने इसको, ये चीनी हमारी पिघल गई है। लेकिन क्या है, अभी अच्छी तरीके से नहीं पिघली है, इसमें थोड़े से चीनी क्रिस्टल हैं। देख सकते हैं आप, इस चम्मच में लगे हुए हैं। अभी इसको और मेल्ट करना पड़ेगा, अभी अच्छे से मेल्ट नहीं हुई है। तो आप इसको एक बार और अच्छे से उलट पुलट करके अच्छे से मिला दीजिए, जिससे कि जो जम गई है ना चीनी नीचे वो भी ऊपर आ जाए। और उसको फिर रख देंगे हम बारह घंटे के लिए। और बारह घंटे बाद हम फिर देखेंगे निकाल के चीनी हमारी कितनी मेल्ट हुई है। देखिए, चीनी हमारी पूरी अच्छे से घुल गई है, पूरी अच्छी से घुल गई है, बिल्कुल शुगर सिरप बन गया है इसका अच्छे से। अब हमें क्या करना है, एक चलनी लेनी है बड़ी सी, इसको किसी बर्तन पे रखना है और फिर उसमें ही हम जो आंवले हैं ना उनको चाशनी में से निकाल लेंगे सारे। आंवलों को जितनी चाशनी पीनी थी उन्होंने पी ली है। अब इनको हम निकाल के एक चलनी में इस तरीके से रख लेंगे, जिससे जितनी भी एक्स्ट्रा चाशनी हो वो निकल जाए। और इस तरीके से हम फैला लेंगे और थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे जिससे इसकी चाशनी निकल जाए। और ये दो दिन मैंने धूप में सुखा ली हैं, उसके बाद इस तरीके से सूख गए हैं और इसे हाथों में चिपकेंगे नहीं आपके बिल्कुल भी। अब हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला हल्का सा और एक चम्मच काला नमक और इसमें थोड़ा सा डालेंगे हम शुगर को जो पीस शक्कर होती है ना, उसको मैंने बारीक पाउडर कर लिया है, उसको डाल के हम इसमें मिला देंगे। ये है काला नमक, इसको डाल देते हैं हम, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें डाल देंगे हम दो चम्मच के करीब चीनी को इस तरीके से मिला देंगे और थोड़ा सा ऐसे उलट पुलट कर देंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही healthy है और बहुत ही इजी है, इसको तो बच्चे भी बना लेंगे। एक बार आप इसको ऐसे बना के ज़रूर रखिए, बच्चे भी खाना पसंद करेंगे और ये बहुत आसानी से बन जाती है और ये बहुत ही healthy होती है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही इजी रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और तब तक के लिए बाय बाय, thank you.